Hello everyone, welcome back again. बेटा कहिए कैसे हो आप सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी वर्कशीट नंबर 16 CLASS 8th Maths की वर्कशीट है। इसमें हम पढ़ेंगे कुछ वर्ग और वर्गमूल के बारे में कुछ और बातें। तो बेटा ध्यान देना, सम संख्याओं का वर्ग सम होता है। अगर मैं बात करूं दो की, दो एक सम संख्या है, उसका वर्ग करूं तो दो दूनी चार, ठीक है, चार भी कैसा है, सम, कैसा है, सम संख्या। ऐसे ही अगर मैं तीन का करूं, क्या करूं, तीन का वर्ग करूं, तीन का वर्ग करूंगी तो नाइन, नौ आ जाएगा, नौ भी कैसा है, विषम, तो विषम का वर्ग करूंगी तो विषम, सम का वर्ग करूंगी तो सम। अब ये कह रहा है इकतीस का वर्ग, इकतीस का वर्ग, इकतीस कैसा है, विषम, तो विषम होगा। और अगर वैसे मैं उसका वर्ग निकालूं तो होता कितना है बेटा, 961। वर्ग निकालने का मतलब है उसी नंबर को उसी नंबर से मल्टीप्लाई, इकतीस को इकतीस से गुना कर देना। अब यहाँ पे देखो जो आपका नंबर है सत्तावन, सत्तावन का वर्ग करूंगी तो सत्तावन कैसा है, विषम, तो क्या आएगा, विषम। और जब मैं इसकी गुना करूंगी तो मेरे पास कितना बनेगा, तीन दो चार नौ। क्लियर। ऐसे ही यहाँ पे चौंसठ कैसा है, सम, तो आंसर क्या आएगा, सम, और इसका नंबर बनेगा क्या, फोर जीरो नाइन सिक्स। ठीक है, आगे देखो, किसी संख्या के अंत में जितनी शून्य होती हैं वर्ग करने पर वो उसकी दोगुनी हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने लिख दिया सौ, सौ का वर्ग, तो बेटा इसकी जो जीरो है वो दोगुनी हो जाएंगी, तो कितनी बन जाएगी यहाँ पे, दस हजार। इसका वर्ग करूंगी तो नंबर कितनी हो जाएंगी, दो जीरो थी उसकी जगह कितनी जीरो आ गई, चार। ठीक है, अब आगे आ जाओ। अब ध्यान से देखो बेटा, ये नंबर दिए गए हैं, इनके बीच में ऐसे नंबर, इनके बीच में ऐसे नंबर जो कि प्राकृत तो हैं लेकिन वर्ग नहीं बना रहे, जिन पे वर्ग नहीं लगता, पूर्ण वर्ग नहीं बनता। तो बेटा वो कैसे हैं, देखो जीरो और वन, बड़े में से छोटे को क्या कर दो, माइनस, और उसमें से एक और माइनस कर दो। अभी क्वेश्चन करेंगे आपको समझ आ जाएगा। देखो इसने क्या बोला, संख्या के इकाई स्थान के अंक को लिखो। तो इसका जब स्क्वायर करूंगी, इसका वर्ग करूंगी, तो इसका इकाई अंक कितना आएगा, seventy nine into seventy nine, nine nine ज़ा एटी वन, तो कितना आ जाएगा वन। फोर्टी सेवन, सैंतालीस को सैंतालीस से सातों सातों उनचास, तो कितना आ जाएगा नौ। पाँचों पाँचों पच्चीस तो पाँच, छः छिक छत्तीस तो छः। ठीक है, अब ये देखो बड़े में से छोटे को माइनस कर दो, पच्चीस में से सोलह को माइनस कर दो, और जो आंसर आए उसमें से भी माइनस वन कर दो। तो पच्चीस में से सोलह गया नौ, नौ में से एक गया आठ, आंसर कितना आ गया आठ। बड़े में से छोटे को क्या कर दो, माइनस, छत्तीस में से पच्चीस को माइनस कर दो और जो आंसर आएगा उसमें से भी एक घटा दो। छत्तीस में से पच्चीस गया ग्यारह, ग्यारह में से एक गया दस, तो आंसर कितना आ जाएगा दस। क्लियर। तो बेटा ये थी आपकी worksheet number 16। I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.